स्वागत है दोस्तों स्टार वर्ल्ड एकेडमी में। दोस्तों आज सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो कि railway group D ntpc में जितने मात्रक के रिलेटेड क्वेश्चन आए हैं वो हम सारे डिस्कस करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो अगले पार्ट यानी पिछले पार्ट में हम लोग दूसरा पार्ट किए थे, ये तीसरा पार्ट है। इस पार्ट में लगभग थर्टी फाइव क्वेश्चन रहेंगे। दोस्तों इसको आप ज़रूर अच्छे से याद करें क्योंकि आने वाला जो railway group D exam है इसके लिए बेस्ट ऑफ बेस्ट ये क्वेश्चन है। ठीक है, और इससे से बढ़िया है कि ये हम चैप्टर वाइज आप लोग करा रहे हैं। ये आप चैप्टर वाइज करिए, ये मात्रक का चल रहा है, आप मात्रक वाले से चैप्टर पढ़िए और आकर इस पर प्रैक्टिस करिए। ठीक है, सिर्फ आप दस मिनट निकालिए और दिन भर आप दस मिनट निकालिए और प्रैक्टिस करिए हर एक टॉपिक का। ठीक है दोस्तों, इसे जुड़ने के लिए अगर अच्छा लगेगा तो आप सिंपल सी बात है लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं पहला सवाल। ठीक है, ये बहुत बेहतरीन क्वेश्चन इसका है। तो क्वेश्चन नंबर स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर है बयालीस से यहाँ शुरू होगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं बयालीस नंबर क्वेश्चन। एक एटॉम एटॉमस्फेयर, ठीक है, किसके बराबर होता है? तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यानी वन पॉइंट जीरो वन गुणा दस के ऊपर कितना होगा, फाइव पास्कल हो जाएगा। ठीक है, तिरालीस नंबर क्वेश्चन, एक हॉर्स पावर किसके बराबर होती है? एक हॉर्स पावर किसके बराबर होती है? ठीक है, तो इस ये तो आपको मालूम होगा, तो ऑप्शन नंबर करेक्ट हो जाएगा सात सौ छियालीस वाट, यानी कि option number C is the right answer. ठीक है, अगला चौवालीस नंबर, एक डायोप्टर डॉट के बराबर होता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर इसका करेक्ट हो जाएगा बी, यानी वन, यानी कि वन मतलब वन मीटर के माइनस वन। ठीक है, अगला पैंतालीस नंबर क्या है, एक मीटर कितने किसके बराबर होता है? एक मीटर किसके बराबर होता है? तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि बी नंबर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट छियालीस नंबर, प्रदीप्ति की एक माप निम्नलिखित में से किसका उपयोग करके की जाती है? प्रदीप्ति की माप निम्नलिखित में से किसका प्रयोग करके की जाती है? तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा इसका लक्स मीटर। ठीक है, लक्स मीटर, यानी option number C is correct answer. Next question क्या है, सैंतालीस नंबर, एक किलो वाट घंटा किसके बराबर होता है? ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, तीन दशमलव छः गुणे दस के ऊपर कितना होगा, पाँच। ठीक है, ये ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, अड़तालीस का, एक किलोवाट डॉट शक्ति के बराबर होता है। तो एक किलोवाट में आप जानते हैं कि एक हज़ार वाट होता है, तो सिंपल सी बात है D option is correct answer हो जाएगा। फोर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन क्या है, फाइव पॉइंट फाइव किलोवाट घंटा किसके बराबर होता है? तो ये ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। आप इसको कैलकुलेशन कर लीजिएगा। ठीक है, अगला देखिए पचास नंबर, एक न्यूटन किसके बराबर होता है? तो एक न्यूटन किसके बराबर होता है? तो एक किग्रा इंटू मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर करेक्ट हो जाएगा क्या? बी इज राइट आंसर. इक्यावन का प्रकाश वर्ष द्वारा किससे मापा जाता है? प्रकाश वर्ष द्वारा किससे मापा जाता है फटाफट बताइए। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? इसको दूरी, दूरी को मापा जाता है प्रकाश वर्ष से, ठीक है, तो option number B is correct answer. बावन, एक नैनोमीटर, एक नैनोमीटर किसके बराबर होता है? तो याद रखिएगा option number D and D is correct answer होगा, option number D is correct answer. तिरपन, एक कुलाम प्रति सेकेंड, एक कुलाम प्रति सेकेंड ये किसके बराबर होगा? एक एम्पियर के बराबर होगा, एक एम्पियर के बराबर होगा, यानी option number B is correct answer हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट चौवन नंबर सवाल क्या है? एक पिकोमीटर डॉट के बराबर है, एक पिकोमीटर के बराबर है, ठीक है, तो इसका क्या हो जाएगा ऑप्शन? तो option number C is correct answer इसका हो जाएगा, ठीक है। पचपन नंबर देखिए, एक जूल, एक जूल किसके बराबर होता है? तो एक जूल किसके बराबर होता है? एक न्यूटन इंटू वन मीटर के बराबर होता है। ऑप्शन नंबर करेक्ट हो जाएगा किसका? ए। छप्पन, एक विशेष घर में पाँच दिनों में सौ इकाइयाँ की खपत है, यदि ऊर्जा को जूल में परिवर्तित किया जाए तो यह कितनी होगी? तो इसको आप कैलकुलेशन करके बताइएगा, मैं ऑप्शन बता दे रहा हूँ, तीन दशमलव छः गुणे दस के ऊपर आठ जूल ये हो जाएगा, डी ऑप्शन नंबर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। संतावन, कौन सा यंत्र समुद्र के स्तर के ऊपर वस्तुओं को देखने के लिए पनडुब्बी का प्रयोग किया जाता है? तो ऑप्शन नंबर सिक्स सी हो जाएगा, ठीक है, पेरिस्कोप से, पेरिस्कोप होता है, ठीक है। वायुमंडलीय दबाव को मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो सिंपल सी बात है, आप लोग को याद होगा जरूर, barometer, B is correct answer. सूर्य को देखने के लिए, यानी कि 59 नंबर क्वेश्चन, सूर्य को देखने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? ठीक है, तो हेलियो, हेलियोस्कोप का प्रयोग किया जाता है। सूर्य को देखने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो हेलियोस्कोप, यानी option number C is correct answer हो जाएगा। साठ नंबर क्या है? विभवांतर को मापने के लिए डॉट उपकरण का उपयोग किया जाता है, तो वोल्ट मीटर से विभवांतर को मापा जाता है ना, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। एक, एक सॉफ्ट की आव, आवर्तन गति, आवर्तन गति को निर्धारित करने के लिए डॉट का इस्तेमाल किया जाता है, तो टेकोमीटर, टेकोमीटर से इसको निर्धारित किया जाता है। ऑप्शन में बीज करेक्ट आंसर। बासठ, विभव मापी मूल, मूलतः एक है, तो मूलतः क्या है विभव मापी? तो सिंपल सी बात है, विभव मापी से कुछ मापा जाता है, यानी कि ए नंबर हो जाए, यानी उपकरण, यानी मापन उपकरण है। निम्नलिखित में से किस उपकरण से विद्युत धारा मापा जाता है? तो एम्पियर से मापा जाता है, यानी option number B is correct answer. Ampere, ampere है बताइए, चौंसठ नंबर एम्पियर क्या क्या है, तो ऑप्शन बताइए जल्दी फटाक देना। तो एम्पियर को आपको मालूम है कि ये श्रेणी क्रम में संयोजित किया जाता है, ये निम्न वैद्युत प्रतिरोध भी होना चाहिए, इसमें कम विद्युत खींचता है, इसका मतलब इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी उपरोक्त में सभी, यानी option number D is correct इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन बढ़ते हैं पैंसठ नंबर। ठीक है, किसको मापने के लिए, किसको मापने के लिए क्लियर स्टेलाग्नोमीटर, स्टेलाग्नोमीटर का उपयोग किया जाता है। ठीक है, तो पृष्ठ तनाव को मापने के लिए प्रयोग इसका करा जाता है, यानी ऑप्शन नंबर बी जो बी हो जाएगा करेक्ट आंसर। निम्नलिखित में से कौन सा प्रभावी मापन उपकरण एक क्षेत्र मीटर है? ठीक है, क्षेत्र मीटर कौन सा है? तो पियाट ट्यूब, पिटाट ट्यूब होता है जो कि क्षेत्र मीटर को मापता है। ये ऑप्शन नंबर हो जाएगा correct is C is correct answer. Sixty seven का मल्टीमीटर में होता है, मल्टीमीटर में क्या क्या होता है? तो याद रखें मल्टीमीटर सिंपल से मल्टी यानी मल्टी ज़्यादा है, यानी कि क्या होगा, वोल्ट मीटर, करंट मीटर और ओम मीटर होता है, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा करेक्ट आंसर इसका। अड़सठ नंबर रिक्टर पैमाने के बारे में निम्नलिखित में से क्या गलत है? रिक्टर पैमाने यानी रिक्टर स्केल जानते हैं जो भूकंप को मापता है, इस पर क्या गलत है, यानी चार ऑप्शन में जल्दी से बताइए। तो इसे 1935 में चार्ल्स रिक्टर और गुटेनबर्ग द्वारा विकसित किया गया था। यह एक लघुगणकीय पैमाना है, ये भी सही है, पहला भी सही था, यानी पैंतीस में यानी उन्नीस सौ पैंतीस में इसको मतलब खोजा गया था। ठीक है, इसे भूकंप मापी का उपयोग द्वारा मापा जाता है। ठीक है, और लास्ट क्या है, रिक्टर पैमाने पर नौ आठ से नौ तीव्रता का अर्थ होता है ज़्यादा भूकंप होता है, ऐसा नहीं है, है ना, यानी ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा डी, यानी कि इतना छः से नौ आएगा तीव्रता तो बहुत हल्का भूकंप नहीं होता, ये बहुत खतरनाक भूकंप होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी मतलब ये ऑप्शन गलत है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा इसका आंसर। सिक्सटी नाइन, तरल पदार्थ के घनत्व को मापने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बार बार पूछा जाता है एग्जाम में। तो हाइग्रोमीटर, हाई हाइड्रोमीटर सॉरी हाइड्रोमीटर का प्रयोग किया जाता है, option number B is correct answer. पानी के अंदर वस्तुओं का पता लगाने के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? पानी के अंदर वस्तुओं का पता लगाने के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? तो ये तो बार बार आपको मालूम होनी चाहिए, तो सोनार का उपयोग उपयोग किया जाता है। जहाज़ों में क्या मापने के लिए इकोलोकेशन का उपयोग किया जाता है? क्या मापने के लिए इकोलोकेशन यानी समुद्र के अंदर क्या मापने के लिए इको लोकेशन का प्रयोग किया जाता है? तो सिंपल सी बात है, आपको याद होनी चाहिए, पानी की गहराई मापता है। ठीक है, इकोलोकेशन क्या है? तो पानी की यानी समुद्र पानी की गहराई मापता है। बहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या है, दूध के घनत्व को निर्धारित करने के लिए कौन सा उपकरण उपयोग उपयोगी है? यानी दूध को घनत्व के निर्धारण के लिए कौन सा उपकरण उपयोगी है? तो लैक्टोमीटर, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा करेक्ट आंसर। ऑटो ऑटोमोबाइल में यात्रा की दूरी को मापने के लिए निम्नलिखित में से किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो आडो, आडोमी, आडोमीटर का प्रयोग करा जाता है, ठीक है, ऑटोमीटर, आडोमीटर का प्रयोग करा जाता है, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा करेक्ट आंसर। अगला नंबर क्या है? चौहत्तर, गैल्वेनोमीटर का उपयोग किया जाता है। तो गैल्वेनोमीटर का उपयोग किया जाता है तो याद रखिएगा सबसे इंपॉर्टेंट ये है, धारा की दिशा का पता लगाने के लिए गैल्वेनोमीटर का उपयोग किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर करेक्ट इसका हो जाएगा डी इज राइट आंसर। आज का लास्ट प्रश्न है डॉट, वाहन की गति जानने में मदद करता है। वाहन की गति जानने में मदद करता है तो कौन मदद करता है? तो स्पीडोमीटर। उसमें वाहन में स्पीड होता है, यानी स्पीडोमीटर से यानी कि वाहन को गति को हम लोग मापते हैं। तो दोस्तों ये आज का सेशन कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो ज़रूर आप लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करिए। और ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, railway, ntpc और मेन जितने भी एग्जाम होते हैं One day exam, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा, क्योंकि हर एग्जाम में मात्रक से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसको आप जरूर याद रख लें। दोस्तों आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।